लेटेस्ट न्यूस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकॉन फ्रेज करें जेल के स्टाफ में भी मुसल्मान से नफ़र और उसके बाद क्या हुआ आप जानते हैं तवरेज की मौत हो गई कौन है वो लोग कहा हैं इंदस्टाइन के वो लोग जो कानी के नाम पर आज भी मरमिकने को तयार हैं कहा हैं तुम लोग कहां कौन से घर में तुम छुपकर बैठते हो कहा है वो लोग जो सुबा संदर बोस पर अपनी गरदन कटाने का नाम लेते थे कहां छुप गए तुम लोग कहा है वो लोग जो हिंदस्तान की गंगा जमनी तैजीद की दुआए मुझसे देते थे कहा है तुम तुम कही नजर नहीं आए इसलिए कह रहा हूँ कि अब तुम अखेले हो याद रखो अगर आज भी तुम अपने दिल और दिमाग में सोच रहे होगे कि शायद कोई मेरी मदद को आएगा नहीं तुम्हारी अब कोई मदद को आने वाला नहीं है तुम्हारी मदद हमेशा ला करता था और ला ही करेगा इंशालला होता मैं तुम से आज जम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ कि सियासी पाकी हो सियासी लीडर हो अरे छोड़ो इन लोगों को अपनी निजबत ला से मजबूत करो अल्ला की साथ हमारे लिए काफी है कोई एक दिल्ली में एक जलूस निकला जंतर मंतर पर लोग कैंडिल लाइट लेकर निकले कोई बैनर लेकर निकले कि आया हम तबरेज अरे तुम्हारा क्या नुखसान हुआ मेरी बेटी तो बेवा हो गई तुम्हारा क्या नुखसान हुआ मेरी बेहन तो बेवा हो गई और जितने माब लिंचिंग के वाखियाद जब से नरंदर मोडी वग प्राइम मिनिस्टर बने एक्टी परसंट मरने वाले मुसल्मान जारकड में पांच साल में एक्टारा माब लिंचिंग के वाखियाद ग्यारा मुसल्मान के माबाखी आदिवासी और हमारे दलिद भाईयों के मेरे अजीज दोस्तों और बुजर्गों मैं ये बात आप के दर्मियान में कहने को आया हूँ के अब हम को एक फैसला अपलो आप मैं ये नहीं कह रहाँ के आप मुझे मजबूत करो मैं ये नहीं कह रहाँ के आप वारिस पठान या इम्त्यास जलील को मजबूत करो मैं आप से कह रहाँ के अब तो होश में आ जाओ अब तो होश में आ जाओ और अगर तुम ये समझ रहो के कांगरेस आएगी नहीं आएगी कांगरेस अब मेरे भाई जब कष्टी डूबती है ना तो सबसे आखिर में कष्टी से कूदने वाला उस कष्टी का कफ्तान होता है सबसे आखिर में कूदता है कफ्तान सब को निकालता है कफ्तान मगर ये पार्टी का कप्तान ऐस है कि पहले ही कूट के चला गया पहले ही जम पार दिया क्या जम पारा क्या करा लागानता मगर हम पुकारते रहे महराश्त्रा के पारलिवान इलेक्शन में कि दालो ओट प्रकाशम बेद कर साब को ओट दालो तो हर जलसे में ऐसी तड़ा लोग आते थे नारे लगाते थे और जलसे के बाद मुझे नौजवान फोन करके बोलते थे असद साथ महले के मस्जिद के मौलाना बोल रहे मिया उन्हों तो जजबाती तकरीर करते है मगर हम को कांगरिस को ओड़ देना अब मैं आप से पूछना चाहता हूँ वो मस्जिद के जिम्मेदारों से पूछना चाहता हूँ क्या भी भी तुम नहीं बदलोगे आप तो उमर की हद दू पाउँच चुके हैं मगर क्यों इन नोजवानों को खबर में डाल रहे हो इनके मस्तख्बिल को क्यों बर्बाद कर रहे हो अब कांगरिस का कोई मस्तख्बिल नहीं है याद रखो अगर सिंदोस्ताइन में कोई सियास्ट अब चलेगी तो इन्शालला उताला जो महरा अश्रा की गरीब अवाम ने कांगरिस से अपनी होने वाला यह यहाँ के आप के मिले स्री कृष्णा कमीशन में कोट को गए थे हाई कोट को गए थे तो इनके कप्टेन की तरह हाई कोट में स्री कृष्णा कमीशन के रेकमेंडेशन पर इंप्लिमेंटेशन का मुतालबा किया उसके बाद पूट के भाग दे नजर नहीं आए और पूरे महराश्ट्रा के लेक्शन में मौसूफ हिंदोस्ताइन के बड़े बड़े उलिमाओं को हैली काप्टर में लेकर आ रहे थे हिंदोस्ताइन के बड़े बड़े उल्माओं को मुझे किसी से अक्तलाफ नहीं है किसकी क्या मजबूरी है वो जानता है मगर मेरी मजबूरी नहीं है आपकी मजबूरी नहीं है मैं आप से अरस करने आया हूँ मेरे भाई कि आपकी बार आने वाले इसम्बली के इंतिखाबाद में आपको अपनी जमाद मनलिस अत्हाद मुस्लमीन को मजबूत करना है हमारा अलाइंस जनाब प्रकाश अम्बेकर साहब के साथ जारी खिलाफ लड़ेगा एलेक्शन इन्शालला हम रहेंगा यहां से इन्शालला हुटाला मेरे अजीज दोस्तों और बुजर्गों मैं आप से ये भी अर्स करना चाहता हूँ कि अगर कोई संग परिवार का कोई शुव से ना का कोई RSS का अदमी आप से कहेगा कि मुसल्मान कटवा तू देश्ट रुई है तू घदार है तो उसको एक जवार अजीज दो करमें झाल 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 हुआ है हम इंदोस्तान के वजीरियाजम को भी में बोलना चाहूंगा मिस्टर मोडी कभी मन की बात में इंडिया गेट की भी बात कर लिया करो कभी मन की बात में इंडिया गेट की भी बात करो 65% नाम जो लिखेवे हैं मुसल्मानों के लिखेवे उसको नरेंदर मोडी आपकी पाटी की वो जो भी है क्या नाम है उसका नहीं मालूम मुझे इतना नहीं मालूम के नरेंदर मोडी को उस लेड़ी एंपी से इतनी चाहत क्यूं है जिसने पापू को कहा गोटसे की तारीफ की मैं यहाँ पर पूछना चाहता हूं अंदरस्टाइन के वजीर राज़न को डेवंदर फट्नविस से पूछना चाहता हूं कि तुम्हारी पाकी की एंपी ने कहा कि मैंने हेमन करकरे को शराब किया इसलिए मर गया मैं महराश्टाइ की पॉलिस को पैगान देना चाहता हूं कि आज दूले बे आए तो आपने बाँ इंतजाम किया हमारे लिए मगर मैं माराश्टरा की पॉलिस पे पेगान देना चाहता हूँ कि यकीनन मैं को अच्छा आजमी नहीं हूँ बुरा आजमी हूँ मगर आप खुछ सोचो कि आप जो वर्दी पहनते आपने पाकिस्तान स्याव जालिम अजमल कसब का आपने वकाबला किया जिन्होंने मुंबई की सरकों पर मासू मिंदस्तानियों के खुन की हुली खेली जिसने वीटी स्टेशन और ताज होटल में खुन की गोलिया बरसाई जिस हेमन करकरे ने बहद्दुरी के साथ अस्पताल में जाकर उस जालिम का मकाबला किया आज बीजेपी की अमपी कहती है के करकरे मरा तो मेरे बद्दुरा से मरा आज वो बीजेपी में अमपी बन कर बैठी है अमपी बन कर बैठी है इसलिए मैं कह रहा हूँ के तुम अब अकेले हो मेरे इस बात को याद रखो मैं तुम को डराने के लिए नहीं कह रहा हूँ मैं तुम्हारे दिलों से खौफ को निकालने के लिए कह रहा हूँ मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ मैं तुम को याद दिलाना चाह रहा हूँ कि तुम दुनिया में अकेले आए और अकेले जाओगे इंशालला हुटाला मगर हम अकेले नहीं है अगर तुम अक्तिदार की कुर्सियों पर बैटने वालों से उम्मीद लगा कर बैठे हो कि शायद कोई मेरी मदद करेगा तो अल्ला कह रहा है कि मेरे बंदे मैं तेरी शेरक से करीब हूँ तो मुझे भुकार अल्ला से अपने रिष्टे को मजबूत करो और याद रखो हिंदोस्तान को हम छोड़ कर रही जाएंगे इंशालला हुटाला हम हिंदोस्तान में पैदा हुए यहीं पर पूरी शान और शौकत के साथ रहेंगे अपने मजबिदों को आबाद रखेंगे मदर्सों को आबाद रखेंगे अपने हक के लिए जमूरी अंदाज में लड़ेंगे जो बाबा साहिब का दियावा सम्मिधान है उसको इस्तमाल करेंगे और इंशालला हुटाला मैं तुम से वादा कर रहा हूँ के जब तक मनलिस का एक एक फर्जिन्दा आए हम तुमारी अजमत के लिए तुमारे इंसाफ के लिए तुमारे हक के लिए लड़ते रहेंगे लड़ते रहेंगे इंशालला हुटाला मेरे जीज़ दोस्तों और मुज़र्गों मैं आप से का और बाद करकर अपनी बात खतम कर देना चाहता हो के प्रेमिनेस्टर नरेंदर मोडी एक न्यू इंडिया बनाना चाहते है कौन सा इंडिया बनाना चाहते नहीं मालूँ मगर एक बात मैं जानता हूँ के बीजे पी को जो एक्तदार मिला वो न्यू इंडिया बनाने के लिए नहीं मिला वो इंडिया को हिंदु राष्टर बनाना चाहते है वो हिंदुस्तान को हिंदुत्वा की तहजीद में डूप डूप देना चाहते है उसको डूपो देना चाहते है मैं हिंदों के खिलाफ कभी था ना कभी रहूँगा मेरी रड़ाई हिंदुत्वा के खिलाफ है कौन सा हिंदुत्वा जिसने करकरे को सराथ किया कौन सा हिंदुत्वा जिसने गोटसे की तारीफ की मैं उस हिंदुत्वा के खिलाफ है मेरे अजीज दोस्तों और बजरुगों अभी भी वक्त है मुत्तहिद हो जाओ अगर आप उम्मीद लगाकर बैठे हैं कि कोई सेकुलर पाटी ये कुछ नहीं होने वाला है हिंदुस्ताइन के वजीर आदम राजियस सबा में तब्रेज अंसारी की मौत पर कहे दिये कि मुझे भी तकलीफ है और साथी साथ हजबे रिवायत मोडी ने कहे दिया मगर जारकन की जनता को बदनाम मत कब आज से तीन चार महिने के बाद जब जारकन को नरेंदर मोडी जाएंगे तो वहाँ पर जाकर कहेंगे भाईो भाईनो एक शेर्वाणी हो ऐसी है जिसने जारकन को बदनाम किया मैं जारकन की असमिता के नाम पराज़ से अपील कर रहा हो बी-जे-पी-कॉर्श मोडी जाकर कहेंगे कि जारकन के नाम को बदनाम किस दिया वजीर आजम मोडी जारकंड नहीं बलके पूरे विश में हिंदुस्तान बड़ना हो रहा है आप हिंदुस्तान के वजीर आजम है तबरेज अंसारी मुसल्मान हैं तो आप उसके भी प्राइम इनिस्टर है और आप की जिम्मधानी है क्योंकि जब से आप की पाटी पावर मी आई है मुसल्मानों पर माब लिंचिंग के नाम पर हमको निशाना बनाया जारा कभी गाए के नाम पर कभी चोरी के नाम पर कभी आतंकवादी के नाम पर कभी अड़ि के नाम पर कभी तोपी के नाम पर कभी नारा नहीं लगाए जेएसार का कभी नारा नहीं लगाए वी अम का, तो मारो इसको हिंदोस्ताइन के वजीरियाजम क्या आप से एक बात हो पाएगी क्या आप न्यूजिलेंड के प्रेमिनिस्टर की तरह क्या आप तबरेज अंसारी की बेवा को हमारी बेहन को अपने घर को बुलाकर उसके सर पर हाद रखकर कहेंगे क्या तू मेरी बेटी है अब इंशालला इसके बाद कोई वाक्या नहीं होगा क्या हिंदोस्ताइन के वजीरियाजम कमपेशन दिखाएंगे क्या हिंदोस्ताइन के वजीरियाजम अपनी कॉंस्टिउशनल डूटी को निवाने की बात करेंगे नहीं करेंगे वजीरियाजम बोलेंगे इंडिया फरस्ट वजिरियाजम बोलेंगे सबका विश्वास सबका साथ हिंदस्ताइन के वजिरियाजम सुनो जो आप ट्रम के इत्य खरीब हो गए अमरीका गए थे अब फिर जाने वाले है सेप्टमबर में मालुम हुआ हम वजिरियाजम से बोलेंगे जब सेप्टेंबर में जाएंगे तो ट्रम्प से इतने गले मत मिलो आप ऐसा लग रहा था कि पूरे रमजान और बगरीद के गले एक साथ मिल रहे आप ट्रम्प से वो ट्रम्प ने क्या किया पिछले साल फ्रीडम आफ रिलिजन की रिपोर्ट आई इस साल भी फ्रीडम आफ रिलिजन की रिपोर्ट आई और उसको एन्यूल फीचर कर दिया गया हूँ जो अखलमंद है वो समद रहा है मैं क्या कह रहा हूँ हिंदोस्तान के वजिर आजम आप क्यों ट्रम्प से डरते इतना है लो ना इरान से आईल लो इरान से आईल लो तो बोलें के नई अंकल ट्रम्प ने कहा नहीं ले सकते तुम नहीं ले सकते मगर कहांगे आपका छपपणिछ का सीना कहांगे आपकी वो बातें के घर में घुशके मारेंगे वंदोस्तान के वजीर आजम आपकी सोंच और फिकर रखने वाले लोग मुसल्मानों के घर में गुसकरम को मार रहे हमारी जाएंट की खीमत नहीं है गाएंट की खीमत है हमारे जाएंट की खीमत नहीं है जनुर की खीमत है हमारे जाएंट की खीमत नहीं है क्यूंकि हमारा नाम मुसल्मान और मैं मुसल्मानों से अपील करना हूँ क्या तुम अभी भी अपने मसलग के अखिलाफात में मलविस रहोगे रहो अपने मसलग पर तुम बरेल्वी हो तो टंकनातन बरेल्वी रहो अगर तुम तबलीगी हो तो सबर्दस उस पर तबलीग का काम करो अगर तुम सूफी हो तो सूफी रहो अगर तुम शिया हो तो शिया रहो मगर एक मेरे समाल का जवाब दो जो मिल्लत को इन चीजों पर कमजोर कर रहे जब तबरेस को मारा गया तो उससे क्या पूछा गया क्या तू द्योबंदी है क्या तू बरेलवी है क्या तू सूफी है क्या तू शिया है क्या तू सुन्नी है उससे सिर्फ यही पूछा गया क्या तू कट्वा है या नहीं बता और हमारा मामला यह है कि हम इसी में मुलबिस रहेंगे अरे याद रखो ये आग ये आग में हम जल रहें खुदा के लिए इन चीज़ों को छोड़ो अपने मसलक पर जरूर रहो मगर अपने इतिहाद को मजबूत करो मेरे अजीज दोस्तों और मुझरगों महराश्टा के समले इंतिखाबाद में मनलिस इतिहाद और मुसलमें और वन्चित बहुजा नगाडी के खायद बई सुनने तयार नहीं था आज यही आग के यहां के मुखामी मौसूफ कांगरेस के उम्मिदवार क्या था वो MP के उम्मिदवार का नाम प्रियादत को प्रियादत को लेकर आए साउथ मुंबई से वो हमारे दोस्त क्या नामे वारिस मिलिन को लेकर आए सब को लेकर आए और मेरे को बोलते थे अरे तुम मत जाओ तुम आपूम मत आओ हमारे पास मैं अच्छी बात है, मैं नहीं आता देख लो तुम, मगर नतीजा कुछ और निकलने वाला है, मैं इसी पार्लिमेंट के हलके से किसी एक जलसे से वापिस जा रहा था, तो एक जगा पर कांगरेस का इसी जलसा चल रहा था, मेरी गाड़ी ऐसा कहीं रुक गई, तो मेरे खिलाआफ कोई बγάड़ा था कांगरेस के डाइस से, तो हमारे जिसम में भी तेजा आपकी है, हम भी गोश खाने वाले है, छोटे का खाते चिकन भी खाते और जो लीगली बड़े का हैं वो भी खाते गो, लीगली, लीगल, इलीगल नहीं, इलीगल खाते होंगे आप मैं लीगल था तो मैं बोला अच्छा हमारा नाम लिए मैं गाड़ी से उतर के ठैर गया एक बच्छे को बोला था ले सेलफी मेरी अरे असद भाई जलसा छोड़के पूरे भाग के आगे ये इंका प्राबलम है मेरे भाई उस पाठी का साथ मत दो जिसका कैप्टन कष्टी डूबने से पहले कूद के भाग दे आ तुम उस घुलाम का साथ दो तुम अपने उस भाई का साथ दो जो तुमारे साथ मर मितने को तयार जिसके दिल में सिवाए अल्ला के किसी का खाफ नहीं है और अल्ला जानता है मेरी इस कैफियत को मेरा मकसद एक ही है कि हिंदोस्ताइन की जमूरियत में जलीटों को वन्चित को मुसल्मानों को उनका जायज बुखाम मिलना चाला और वो कैसे होगा क्या बीजेपी शुसेना कांगरेस न्सीपी देगी नहीं देगी नहीं देंगे यह कभी नहीं देंगे याद रखो मेरी आप इस बात अगर महाराश्टा के इसम्बली में मंदलिस के और वन्चित बहुजन अगाडी के 25 से 30 अमेल अगर इंशालला कामियाब होकर जाते है तो आप खुश सोचो क्या नजारा रहेगा महाराश्टा की विदान सबा का क्याम्बेटकर का नाव लेने वाले गरीबों का नाव लेने वाले जा रहे तुमने देखा पार्लिमेंट में क्या हुआ मैं जैसा गया इम्तियाज अपना वोट ले लिए तो इम्तियाज बोले असक भाई आप जाएंगे वाला देखो तमाशाब जैसा मैं गया तो इनको राम याद आगए बस पुकार ना शुरू कर दिये मैं भी लीगली बड़े का खाने वाला हूँ मैंने का पुकारो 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 फूप कारो अगर मुझे देखकर तुमारे खुदा तुमको याद आ रहे तो मेरी जिन्दगी काम्याब क्योंकि जब बस जाती है तो पुकारना पड़ता है हम गए ओट लिए उसके बाद हमने कहा अव सुनो सौसुनार की एक लोहार की मैंने का जैमीम जैमीम उसके बाद मैंने का अव यह भी सुनो तकबीर उसके बाद इन लोगों के चहरे ऐसा सूप गए ऐसा लग रहा था के खून उड़ गया बोले यह क्या करे मैंने आप तो स्टार्टिंग है शुरुआत है अब देखो पांच साल में क्या क्या बोलूँगा मैं अब मगर मैं बीजे पी के लोगों से कहना चाहरा हूँ अगर आप मर्यादा पुर्शोतम राम के चाने वाले है तो राम की जिन्दगी को पढ़ो और उसके तो एक फीस्द जो मर्यादा पुर्शोतम राम की खुबिया जी तुम अपनी जिन्दगी में पैदा करो तुम इनसान बन जाओगे तुम इनसान बन जाओगे तुम मर्यादा पुर्शोतम का राम लेकर तबरेस को मार रहे हो ये इंसानियत नहीं, ये हैवानियत है तुम राम को पतनाम कर रहे हो तुम राम के भक्त नहीं हो तुम राक्षसों के भक्त हो तुम इंसानियत के दुश्मन हो मगर इंशालला हो ताला हम मुखाबला करेंगे क्या आप हमारा साथ देंगे मेरे भाई क्या आप हम्बेटकर साब का साथ देंगे जरा वहाँ से हाथ ने उठ रहा कांगरेस का ग्रूप तो नहीं है ना आपका काम यह मेरे दोस्तों कि दिल और दिमाग से खौफ को निकालो अल्ला से अपने रिश्टे को मजबूत करो एक 18 साल की बच्ची हिंदी फिल्म इंडस्ट्री को लाज मार दिया और कहा कि मुझे अल्ला काफी है वो 18 साल की बच्ची हम तमाम को आइना दिखा रही है कि अल्ला से अपने रिश्टे को मजबूत करो और सियासी तावर पर वंचित बहुजन अगाडी और हमायम को मजबूत करिए इंशाल्ला ये पहला जलसा है कांग्रेसियों पापियों फिराओंगा अगबर को भी जाओंगा फिराओंगा हुदा अपने 500 कारे करता के साथ पहुजनी सित्याद और मुस्लिमीन पार्टी जोइन कर रहे है अशा साथ की घुलपोशी करेंगा जल्दी हुसेन मकरानी अज़ागी लिखना इस वडियो लाइक करना बेल्कुल में मत भूलना और शेर जरूर कर देना और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन को तो भूलना ही मत उसे जरूर दबा देना